हेलो स्टूडेंट्स, मैं प्रणय वर्मा आपका मैथ्स टीचर स्वागत करता हूं Magnet Brains में। आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं 4.4 प्रश्नावली। तो चलिए, ये भी बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो स्टार्ट करते हैं अपनी प्रश्नावली। देखिए, सबसे पहले वही एग्जाम्पल से चालू करते हैं। एक चतुर्भुज ABCD की रचना कीजिए जहां AB बराबर 4 सेंटीमीटर, BC बराबर 5 सेंटीमीटर और CD बराबर 6.5 सेंटीमीटर और एंगल B बराबर 105 और एंगल C बराबर 80। अब देखिए, यहां पर आपको एक चीज नजर आ रही होगी, एक सिंपल सा चतुर्भुज बनाना है। तो सिंपल से चतुर्भुज के लिए सबसे पहले यहां पर एक रफ फिगर बनाते हैं और उसको स्टार्ट करते हैं। देखिए, यहां पर एक चतुर्भुज बनाया मैंने और उसके बाद ये चतुर्भुज मैंने रफ बनाया है। आप इसको ये मत समझना ये रफ है, ठीक है, ये कुछ भी हो सकता है। चलिए मैं एक रफ चतुर्भुज बना लेता हूं, कुछ भी हो सकता है ये। अब उसके बाद मैंने यहां पे ले लिया ए, बी, सी और डी। देखिए, थोड़ा सा मतलब क्वेश्चन को देख के हमें कि अंदाजा लगा लेना चाहिए कि अगर आपके दोनों दोनों एंगल जो आ रहे हैं वो अगर बेस में आ रहे हैं, बॉटम में आ रहे हैं, तो कोशिश ये करा करो कि इन दोनों को आप क्या के लिया नीचे ले लिया करो। जैसे मैंने बी और सी, तो एंगल बी भी मेरा 105 था और एंगल सी जो था वो 80 था, ठीक है। और उसके बाद मेरा जो ए बी दिया है वो 4 सेंटीमीटर दिया है, ठीक है, और जो बीसी जो बीसी जो है वो 5 सेंटीमीटर दिया है और जो सीडी जो है वो दिया है 6.5 सेंटीमीटर दिया है। तो थोड़ा सा हम इससे एक अंदाजा लगा लेते हैं, है ना। तो ये अंदाजा लग गया है। अब हम स्टार्ट करेंगे कैसे बनाते हैं इसको। तो चलिए सबसे पहले मैं लेता हूं बीसी 5 सेंटीमीटर। तो मैंने ले लिया बीसी 5 सेंटीमीटर, ये लिया बी और ये लिया सी, ये ले लिया 5 सेंटीमीटर, ठीक है, ये हो गया 5 सेंटीमीटर। अब एंगल बी पे मेरे को लेना है 105 डिग्री, तो एंगल बी पे 105 डिग्री मैंने अधिक आपको हमने बनाना भी बताया है कि 105 कैसे बनेगा। तो चलिए सबसे पहले एक चाप बना लीजिए ऐसा, उस चाप से 60 डिग्री एक एक कट लगाइए। जितना खुला है नोक उतनी आ, मतलब जितना खुला हुआ है उतना ही प्रकार को खुला रहने दीजिए और उसी डिस्टेंस से यहां कट लगा लीजिए। आप ये दोनों का डिस्टेंस लेकर, मतलब इसको लेकर यहां कट लगाइए, यहां कट लगाइए और ये आप कर लीजिए, तो ये हो जाएगा कितना, 90 हो जाएगा, है ना, 90 हो जाएगा। और उसके बाद एक चीज यहां पर थोड़ा सा फिर से बना लेते हैं। चलिए देखिए, ये हो गया आपका, यहां से खोलते हैं तो ये होगा 60, ये होगा 120, ठीक है। जब आप इन इस पे नोक लगा के इधर कट लगाइए, इसको नोक लगाइए, हमें 90 की तो जरूरत नहीं है, हमें जरूरत है 105 की, तो 90 से नीचे ही रहेगा। तो देखो ये 90 के आगे 30, तो 30 को जब मैं समद्विभाजित करूंगा तो ये ये कट, ये कट, मतलब यहां प्रकार रख के इधर कट लगाओ, यहां प्रकार रख के इधर कट लगाओ, तो ये जो एंगल बनेगा वो मेरा बनेगा 105 डिग्री का। बहुत आसानी से बना सकता हूं मैं इसको, उसके बाद ये लाइन आपकी कितनी भी बढ़ी जाए अब इससे कोई मतलब नहीं है। उसके बाद मेरा जो बी से लेकर ए तक था वो चार सेंटीमीटर था, तो बी से लेकर ए तक जो चार सेंटीमीटर था वही चीज करेंगे जो करते आए हैं, प्रकार से डिस्टेंस नापो और चार सेंटीमीटर तक देखो और एक कट यहां लगा दो और यहां पे मेरे को पॉइंट मिल गया ए। चलिए यहां पे मुझे पॉइंट मिल गया ए। अब चूंकि एंगल सी जो था अस्सी का, अब आप इसमें ले लीजिए चांदी की सहायता, चांदी की सहायता से आपका जो अस्सी नब्बे जो रहेगा वो सीधा रहेगा, अस्सी थोड़ा इधर रहेगा, तो आपकी जो लाइन रहेगी ना वो कुछ इस तरह से रहेगी, ठीक है, वो कुछ इस तरह से रहेगी। इस पे आपको 6.5 काटना था तो 6.5 थोड़ा सा इधर कटेगा, ये एंगल डी रहेगा। जब आप इसका डिस्टेंस लोगे तो ये 6.5 लेकर आप इस पे नोक रख के इस पे काटोगे तो 6.5 हो जाएगा, और जब आप इन दोनों को मिलाओगे तो यही आपका एक चतुर्भुज बनेगा। और चतुर्भुज बनने के बाद आप लोग रचना के पद एक बार खुद से लिखकर देखना कि आप रचना के पद क्या आते हैं, और इस तरह से हमारा ये पूरा डायग्राम पूरा होता है। यहां पर हमने बता दिया ये 80 डिग्री है। तो देखा आप लोगों ने कितना आसान है इसको बनाना, कितना एंटरटेनिंग है। आप लोग जब इसको करोगे तो आप लोगों को बहुत मजा भी आएगा। ये मतलब एक्सरसाइज बहुत अच्छी और कहता हूं ना मैं फ्री के नंबर लाने वाली एक्सरसाइज है। आपको बस बनाना आना चाहिए और जो बनाया है वो लिखते जाइए, जैसा कि मैं आपको हर बार बताते जा रहा हूं। तो आया समझ में? यहां हमारा एग्जाम्पल होता है खत्म। अब आते हैं हम अपनी प्रश्नावली पे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा पहला प्रश्न। क्या दिया हुआ है? चतुर्भुज डियर, जिसमें सब मेजरमेंट्स दिए हुए हैं और निम्नलिखित चतुर्भुजों की रचना कीजिए। चतुर्भुज डी ई ए आर, यहां पर बी जो दिया है, ई ए दिया है, सब यहां पर दिए हैं, और एंगल ए और एंगल जो दिया है मुझे नब्बे है ना। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, एक चतुर्भुज की रचना कर लेंगे। और रचना करने में आपने देखा होगा कि ये देखो, ये दोनों जो हैं वो काय में आ रहे हैं, दोनों दो एंगल आ रहे हैं। तो कोशिश करूंगा ये दोनों एंगल नीचे आए। तो कैसे करूंगा, चलिए एक चतुर्भुज बना लेता हूं। ये चतुर्भुज कैसा भी हो सकता है भाई, मैं बार बार बता रहा हूं, ये चतुर्भुज कैसा भी हो सकता है। तो आप लोग इस चीज को ये मत समझना कि ये चतुर्भुज जो है वो कुछ आ, मतलब मेरे को कुछ पहले से आइडिया होता है, कोई आइडिया नहीं, मैं तो बस एक बार केवल बना के बता देता हूं कि चतुर्भुज कुछ इस तरह से होगा, ठीक है, इस तरह से होगा। अब क्या बनाना है मुझे, यहां पर बनाना है मुझे डियर। तो डियर को मैं ऐसा लूंगा जैसे ये डी ई ए और आर, इसलिए ताकि ये दोनों ई और ए मुझे बॉटम में मिल जाए। ई कितना है, एंगल ई 60 डिग्री है, ये ले लिया 60 डिग्री। एंगल ए 90 डिग्री है, ये ले लिया मैंने 90 डिग्री। उसके बाद क्या करना है, है ना, डी ई कितना है भाई, डी से लेकर ई ये दिया है चार सेंटीमीटर, ई से लेकर ए, ई से लेकर ए दिया है कितना, पांच सेंटीमीटर, और उसके बाद ए आर जो दिया है वो 4.5, 4.5 है ना। अब देखो एक रफ फिगर मैंने बना लिया। अब मेरा हूबहू तो नहीं, लगभग मिलता जुलता कुछ बनेगा या थोड़ा डिफरेंट भी बन सकता है। ये तो रफ है, ये हम मिटा देंगे, इसकी हमें कोई जरूरत नहीं है। तो सबसे पहले ई ए पांच सेंटीमीटर लिया, चलिए ई और ए, ये ई ए पांच सेंटीमीटर बना लिया, बना लो भैया पांच सेंटीमीटर, ये हो गया पांच सेंटीमीटर, ठीक है। अब क्या करना है, अब मेरे को 60 डिग्री का कोण बनाना है इस पे। तो 60 डिग्री का कोण बनाना बहुत इजी है। अपना प्रकार की जितनी नोक है उतनी खुली रहने दो और यहां पर एक चाप काट लो, ठीक है। और यहां नोक रख के एक कट जो लगता है वो 60 डिग्री का ही होता है। ये हो गया 60 डिग्री का। अब उसके बाद एंगल ए 90 डिग्री बनाना है, तो एंगल ए 90 डिग्री पता है ना कैसे बनेगा। चलो 60 डिग्री के लिए ये 60 डिग्री है, तो पहले ई से लेकर डी तक का डिस्टेंस था 4। प्रकार स्केल लो, स्केल से बढ़ते जाओ 4 तक, 4 पे आ जाए, वहां पर कट लगा दो ये, तो यह मेरे को मिल गया पॉइंट डी, ये हो गया 4 सेंटीमीटर, ठीक है, ये 4 सेंटीमीटर हो गया। अब क्या करना है, अब मुझे 90 डिग्री का कोण बनाना है, तो 90 डिग्री के कोण बनाने के लिए क्या करूंगा मैं, ये ले लूंगा, ये हो गया चाप, यहां से कट लगाऊंगा, ये 60 और ये 120, ठीक है, एक 60 और 120। फिर उसके बाद इन दोनों के बीच में यहां यहां प्रकार की सुई रख के इधर कट लगाओ, यहां रख के इधर कट लगाओ, तो ये 90 डिग्री का कोण सेम 90 डिग्री का रहेगा, ठीक है। अब यहां से ये ए से लेके आर 4.5 था, तो ये 4 से थोड़ा ज्यादा होगा, 4.5 इतना होगा, यहां मिल गया मुझे आर, दोनों को मिला दो, ये 4.5 सेंटीमीटर था। तो देखा आप लोगों ने, इस तरह से बनी मेरी आकृति, एक चतुर्भुज बन गया, और जो जो इनने बोला था वो भी हमने बना के दिखा दिया। अब रफ डायग्राम है, इसको मैं मिटा देता हूं और रचना के पद दिखा देता हूं कैसे होते हैं भैया रचना के पद। तो देखिए ये रहे आपके रचना के पद, किस तरह से हमने डायग्राम बनाया, किस तरह से हमने रचना के पद लिखे। बहुत इजी है इसको लिखना, आप लोग आसानी से लिख सकते हो बिना किसी प्रॉब्लम के। ये सारी जितनी भी चीजें हैं ना, ये आप लोग एक एक बनाते जाओ, लिखते जाओ, दूसरा काम करते जाओ, लिखते जाओ, आपका दोनों काम एक साथ हो जाएंगे बहुत आसानी से। अगर आपको इसका स्क्रीनशॉट लेना है तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अगर आपको एक रफ डायग्राम इसमें बनाकर देखना है कि ये इस तरह से बनेगा तो वो कर लीजिए। हम लोग अपने आगे वाले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं, तो चलिए आगे बढ़ जाते हैं। आगे है ये इस, इस एक्सरसाइज में हमारे दो ही क्वेश्चन दिए, 4.4 में हमारे एग्जाम्पल मिला के तीन क्वेश्चन है, बाकी तो इस एक्सरसाइज में मतलब इस प्रश्नावली में दो ही क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन हमने किया, दूसरा ये आपके सामने है। हमने बनाना है एक चतुर्भुज, यहां पर एंगल आर और एंगल यू ये 120 डिग्री के हैं और ट्रू टी आर यू ई, तो मैं कुछ इसका डिजाइन ऐसा करूंगा कि ये दोनों एंगल मुझे नीचे ही मिल जाए, ठीक है। तो चलिए वही एक रफ डायग्राम बना लिया भैया, ये एक रफ डायग्राम है। चलो T R U E, T है ना, टी आर यू ई, ये हो गया ट्रू। यहां पर एंगल आर जो है वो कितना है, एंगल आर जो है वो 75 है, तो ये 75 है। एंगल यू 120 है, ये हो गया 120। और टी आर जो है ये है 3.5, और उसके बाद आर यू जो है वो है 3 सेंटीमीटर, और उसके बाद यहाँ पर यू ई जो है ये यू है, है ना, यू ई जो है वो कितना है, 4 सेंटीमीटर है, ये 4 सेंटीमीटर है। देखो मैंने इसलिए बना दिया भैया, ये एक ये नमूना है ना, ऐसा मत समझना कि सर ये पहले, ये मतलब आप पहले से बना, ये नमूना है, ये ऐसा नहीं बनेगा। जब निखर के क्या आएगा ये मैं आपको बताता हूँ कैसे बनेगा। सबसे पहले क्या बनाना है, आर यू ले लो 3 सेंटीमीटर, ये मैंने आर यू ले लिया 3 सेंटीमीटर, ये आर और यू, ये आर हो गया, ये यू हो गया, ये कितना सेंटीमीटर हो गया, ये 3 सेंटीमीटर हो गया, ठीक है। उसके बाद क्या था, आर पे 75, एंगल आर पे 75, 75 लेना मैंने बहुत बार बताया आपको कैसे बनाना है। देखो क्या करेंगे, एक आर कैसे बनाएंगे, ठीक है, एक ये 60 ये 120, इन दोनों को समद्विभाजित करेंगे तो ये 90 का बन जाएगा, ठीक है, कितने का बन जाएगा ये, 90 का बन जाएगा। अब उसके बाद ये होता है 90 के आगे 30, 30 होता है तो 30 का आधा 15, तो इसको भी आधा कर दो, समद्विभाजित कर दो, तो ये समद्विभाजित हो जाएगा। तो आप जब इसको करोगे तो ये बन जाएगा आपका 75, ठीक है। 90 में से मैं 30 को 15 को माइनस करूंगा तो 75 आ जाएगा। उसके बाद 120 पे आना है, तो भैया ये मैंने बनाया, तो ये होता है 60, ये होता है 120, ठीक है। ये बनता कैसे, बार बार बता चुका हूं कैसे बनेगा। हमारी जो प्रकार होता है उसको जितना खुला है उतना खुला रहने दीजिए। एक कट, ये एक चा, चाप बनाइए, एक कट लगाइए, यहां रख के अगला कट लगा दीजिए, ठीक है। तो मतलब यहां एक कट लगाया, फिर यहां नोक रख के फिर अगला लगाओ, तो ये होता है 60, ये होता है 120, इसको मैंने मिला दिया, ये हो गया मेरा 120, ठीक है। अब क्या करेंगे भैया, आप बोला है कि आर से लेके टी 3.5, तो आर से लेकर टी 3.5 मैंने ले लिया, तो ये हो गया मेरा 3.5 भाई। ये काय से करेंगे, ये करेंगे हम काय से, हम लोग स्केल से, प्रकार की सहायता से हम डिस्टेंस मतलब जो दूरी है वो देख लेंगे, स्केल पे कितनी आ रही है 3.5, 3.5 के ही आगे थोड़ा सा 4 आ जाएगा, 4 से थोड़ा सा यहां काट देंगे तो यहां मिल जाएगा मुझे टी और यहां मिल जाएगा मुझे ई, दोनों को मिला देंगे। ये इस तरह से देखो हमारा डायग्राम बना के आया। अब जो रफ डायग्राम है उसको मिटा देते हैं, और जो रचना के पद है वो हम देख लेते हैं। तो देखा आप लोगों ने किस तरह से हमारा डायग्राम बना, जो जो पूछा था वो हमने किया, और ये आपके सामने रचना के पद भी आ गए। ये देखिए रचना के पद भी लिखे हुए हैं, है ना। ये रचना के पद बिल्कुल आप ऐसा का ऐसा लिखिए, देखिए कैसे लिखते हैं रचना के पद, एक एक करके लिखते जाते हैं। ये डायग्राम भी आपके सामने मैं बना देता हूं ताकि आपको समझ में आ जाए, एक प्रारूप तैयार हो जाता है। जब आप इसको अपने तरीके से बनाएंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि किस तरह से बनाना है, ठीक है। आपको अगर हमारे क्वेश्चंस देखना है, हमारे जितने भी वीडियोस देखना है, आपको जो भी सब्जेक्ट के वीडियो देखना है, तो उनको देखने के लिए आप लोग जो प्रोसीजर होता है उस प्रोसीजर को फॉलो करो। सबसे पहले आप लोग इस, अपना जो गूगल है उसमें आप लोग टाइप करो Magnet Brains, और उसमें आप लोगों को कुछ इस तरह से हमारा पेज ओपन होगा। इस पेज में आप लोग जब इस पर क्लिक करेंगे, स्टेट बोर्ड हिंदी मीडियम, जब इसको ओपन करेंगे तो आपके सामने जो भी सब्जेक्ट आप देखना चाहते हो उसका एक पेज ओपन होगा। जैसे यहाँ पे क्लास ट्वेल्थ है, क्लास टेंथ है, क्लास नाइन्थ है, class 8th है। तो जब आप एट्थ पे क्लिक करोगे तो देखिए आपके सामने ऐसे गणित का पेज ओपन हुआ। आप जब इस पे वॉच नौ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक इस मैथ्स का जो भी पाठ्यक्रम अभी पढ़ाया जा रहा है वो सारे आपको पाठ्यक्रम की जो लिस्ट है वो सारी आपकी यहाँ आ जाएगी। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको जो भी आ, मतलब प्रश्नावली या अध्याय आपको देखना है आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपको अपनी मातृभाषा में, अपने हिंदी के अंदर वो सारे वीडियोस आप लोगों को देखने को मिलेंगे जो कि कुछ इस तरह से होंगे, है ना। आपको कोई भी डाउट आता है, कोई भी प्रॉब्लम आती है, आप हमसे कमेंट बॉक्स में अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। और आपको कहां बना रहना है, Magnet Brains Hindi, यहां मिलते हैं आपको सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक की एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री में। इसलिए आपके जितने भी छोटे बड़े भाई बहन हैं, आपके फ्रेंड्स हैं, आप उनको हमारे चैनल के बारे में बताइए, हमारे चैनल को लाइक करिए और सब्सक्राइब करिए। Thank you.